पहले केंद्रीय सरकार ने अपने कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। सरकार ने केंद्रीय महंगाई भत्ता यानी DA में चार फीसदी का इजाफा कर दिया है। गुरुवार को कैबिनेट की बैठक में ये फैसला लिया गया है। सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन धारकों के महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को छियालीस फीसदी से बढ़ाकर पचास फीसदी कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में महंगाई भत्ते को बढ़ाने का फैसला लिया गया। एक जनवरी से लेकर 30 जून 2024 तक के लिए महंगाई भत्ते को बढ़ाया गया है। मोदी सरकार के इस फैसले से करीब उनचालीस लाख केंद्रीय कर्मचारी और अड़सठ लाख पेंशन धारकों को लाभ मिलेगा। बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता 1 जनवरी 2024 से लागू होगा। मार्च के अंत में सैलरी के साथ इसे क्रेडिट किया जाएगा। कुल दो महीनों का एरियर भी इसमें जुड़कर आएगा। ये लगातार चौथी बार है जब महंगाई भत्ते में चार फीसदी का इजाफा हुआ है। जनवरी 2024 से केंद्रीय कर्मचारियों को 50 फीसदी DA मिलेगा, लेकिन इसके बाद महंगाई भत्ते को जीरो कर दिया जाएगा। इसके बाद महंगाई भत्ते की गणना जीरो से शुरू होगी। 50 फीसदी DA को कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। मान लीजिए अगर किसी कर्मचारी के पे बैंड के हिसाब से न्यूनतम बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये है तो 50 फीसदी का नौ हजार रुपये उसकी सैलरी में जोड़कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले त्रिपुरा की सरकार ने अपने कर्मचारियों को महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी का तोहफा दिया है। सरकार ने कर्मचारियों के लिए सातवें वेतन आयोग यानी 7th Pay Commission के तहत पाँच प्रतिशत महंगाई भत्ते में इजाफा किया था। अब कर्मचारियों का DA बढ़कर 25 प्रतिशत हो चुका है। ये बढ़ोतरी 1 जनवरी 2024 से प्रभावी मानी जाएगी। न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक त्रिपुरा की माणिक साहा सरकार ने राज्य के सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए 1 जनवरी 2024 से पाँच फीसदी अतिरिक्त महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी का ऐलान किया है। साहा ने कहा है कि कर्मचारियों को सालाना पाँच प्रतिशत अतिरिक्त DA देने से सरकार को 500 करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी। पहले इन्हें 20 फीसदी सालाना DA मिलता था, लेकिन अब 25 फीसदी DA मिलेगा। सरकार के इस फैसले से करीब 2 लाख कर्मचारियों और पेंशनर्स को फायदा मिलेगा। मुख्यमंत्री माणिक साहा ने कहा है कि कोविड महामारी के दौरान कई राज्यों ने कर्मचारियों का वेतन रोक दिया था, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया, बल्कि बिना किसी आंदोलन और मांग के DA में पाँच फीसदी तक का इजाफा किया है। उन्होंने कहा है कि वित्तीय दबाव के बावजूद ये फैसला लिया गया है, जो सरकार की कर्मचारियों के प्रति सही मंशा को दिखाता है। इस फैसले की सराहना की जानी चाहिए। आपको बता दें कि सरकार देश की महंगाई दर के आधार पर DA बढ़ोतरी का फैसला लेती है। DA और डीआर वृद्धि वित्तीय वर्ष के लिए अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी एआईसीपीआई के 12 महीने के औसत में प्रतिशत वृद्धि से निर्धारित होती है। खैर, ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देख।